वेल, दोस्तों, अपनी जो बलेनो कार है उसमें बेस मॉडल से ही कंपनी ने Automatic Climate Control की फैसिलिटी प्रोवाइड कर दी है। तो दोस्तों एसी कंट्रोल्स तो चलिए ठीक है वो बता देता हूँ मैं, लेकिन क्या आपने नोटिस किया कि यहाँ पर ये तीन जो वर्टिकल लाइन्स है, ये छेद है, ये क्यों दी है कंपनी ने? तो दोस्तों I don't think so कि यूट्यूब पर ये अवेलेबल भी है, किसी ने बताया भी है। दोस्तों ये लाइंस और ये बटन्स तो ये सब कोई बता देगा है, लेकिन ये जो तीन छेद आप देख सकते हो वर्टिकल छोटे छोटे लाइन वाले छेद, तो दोस्तों ये जो है ना वो आ, सेंसर है, टेम्परेचर सेंसर, जिससे कि आपकी गाड़ी का जो टेम्परेचर है वो सेंस होता है और अकॉर्डिंगली Automatic Climate Control जो आपकी गाड़ी में कंपनी ने दिया है वो काम करता है कि भाई टेम्परेचर ज़्यादा है तो फ़ैन की स्पीड बढ़ जाएगी, टेम्परेचर कम है तो फ़ैन की स्पीड ऑटोमेटिकली लो हो जाएगी और टेम्परेचर को मेंटेन करता रहेगा। जैसे ही गर्मी बढ़ेगी फ़ैन की स्पीड भी बढ़ जाएगी। उसके साथ दोस्तों एक और यहाँ पर सेंसर कंपनी ने दिया है, I don't think so YouTube पर अभी तक किसी ने बताया भी है। दोस्तों ये जो बटन जैसा आप देख रहे हो ये है सोलार सेंसर। दोस्तों यहाँ से आपके गाड़ी के डैशबोर्ड का जो जो टेम्परेचर है ना वो महसूस यहाँ से होता है, ये जो सेंसर दिया है यहाँ से। और यहाँ और ये जो आपको एसी का जो ये पैनल दिया है उसके ऊपर ये जो टेम्परेचर सेंसर है अकॉर्डिंगली इस दोनों सेंसर से पूरा काम होता है आपकी गाड़ी का जो टेम्परेचर है वो ऑटोमेटिक कंट्रोल करने के लिए। आ, दोस्तों और एक कंपनी ने टिप दिया है वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। ज़्यादातर लोग जैसे मैंने बताया कि भाई अंदर की जो एयर है उसको ही सर्कुलेट करते रहते हैं, ठीक है, लेकिन जैसे ही आप डिफ्रोस्ट का बटन प्रेस करते हैं तो जो अपना जो ऑटोमेटिक आपने देखा यहाँ पर लाइट बंद हो गई है। मैं फिर से आपको करके दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे ही हम ये बटन क्लिक करते हैं ये लाइट जल जाती है और ये बंद हो जाती है। तो कंपनी ने बाय नोट ब्रोशर में क्लियरली दिया है कि जैसे ही आप डिफ्रोस्ट का बटन प्रेस करते हैं तो आपका ये मोड बंद हो जाएगा और ऑटोमेटिकली जो आपका Climate Control वाला जो एसी है वो बाहर से फ्रेश एयर लेना शुरू कर देगा और आपका जो अंदर से एसी वेंट और डिफ्रोस्ट का जो काम है वो करना शुरू कर देगा। तो आपका जो ये मोड है वो ऑटोमेटिकली टर्न हो जाएगा बाहर की फ्रेश एयर में। तो ये एक टिप थी वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। फ्रेंड्स अगर आपके जो एसी लिखा है इसके ऊपर ये ऑरेंज लाइट है वो कांस्टेंट ब्लिंक होती रहती है, इसका मतलब ये है कि ये आपके एसी में तकलीफ है, आपकी गाड़ी के Automatic Climate Control वाला जो फंक्शन है उसके अंदर तकलीफ है और आपको इमीडिएटली आपके जो नज़दीकी ऑथोराइज डीलरशिप है वहाँ पर आपको वर्कशॉप है वहाँ पर आपको कांटेक्ट करना है। ये कंपनी ने ब्रोशर में बाय नोट दिया है। तो ये एक इम्पोर्टेंट टिप थी जो मैंने आपसे शेयर की। दूसरा कंपनी ने जो स्टैंडर्ड क्या कहते हैं टेम्परेचर सेट किया है वो कंपनी कहती है कि भाई ट्वेंटी फाइव पर रखिए आप स्टैंडर्ड, और लेटर ऑन जैसे थोड़ा डिस्टेंस आप ट्रैवल कर लो उसके बाद आप थोड़ा सा अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से प्लस और माइनस कर दीजिए। दूसरा दोस्तों आपने अगर धूप में गाड़ी को पार्क करके रखा है, ठीक है, और अगर आप वहाँ से अपने आप जानते हो हम हमारे इंडिया में तो गर्मी कितनी रहती है, तो आप इमीडिएटली आकर गाड़ी को लॉक करके फिर आप बैठ जाइए और एसी को बिल्कुल डाउन मत कर दीजिए। यहाँ दो से तीन मिनट के लिए आप सारे खिड़कियाँ खोल दीजिए, ब्लोअर को फुल स्पीड पर कर दीजिए और एक बार जो अंदर की जो गर्म हवा हो गई उसको बाहर निकाल दीजिए। उसके बाद आप एसी को ऑन कर दीजिए, थोड़ा सा एसी ठंडी हवा फेंकना शुरू कर दे। उसके बाद आप सभी विंडशील्ड को बंद कर दीजिए, ठीक है, अपनी खिड़कियां बंद कर दीजिए, तो गाड़ी जल्दी ठंडा होगी और इतना ही आपका जो एसी का लोड है वो गाड़ी पर नहीं पड़ेगा। तो ये एक कंपनी ने टिप दिया है, तो वो मैं आपसे शेयर कर। कंपनी ने अपने ब्रोचर में क्लियरली दिया है कि भाई आपको सिर्फ ये मोड ओपन ऑन करके नहीं चलना है, आपको बाहर की फ्रेश एयर को भी अंदर लेना है। यहाँ पर क्या होता है कि भाई जनरली लोग पाँच सौ, आठ सौ, हज़ार किलोमीटर के ट्रिप करते हैं तो सिर्फ यही मोड रखते हैं कि भाई अंदर ठंडी हवा जल्दी गाड़ी ठंडी हो जाएगी, कैबिन ठंडी हो जाएगी और एसी पर लोड नहीं पड़ेगा, मेरा माइलेज अच्छा आएगा। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, अंदर की हवा को ही सर्कुलेट करता रहता है, रिसर्कुलेट करता रहता है एसी। तो कंपनी क्लेम कर रही है कि भाई बाहर की फ्रेश एयर को भी आपको थोड़े टाइम के लिए अंदर लाना है, जिसके बाद आपको ये मोड ऑन कर देना है। आ, उसका रीज़न है कि भाई आपकी जो अंदर का जो बैक्टीरियल है, आपके जो आपने जो श्वास लिया है और वो जो चीज़ें हैं ना, वो आपको बाहर करनी है और बाहर की फ्रेश एयर को भी अंदर लाना है। अगर आपके यहाँ सर्दी जुकाम हुआ है किसी को तो वो सब बैक्टीरियल इन्फेक्शन सब एसी वेंट में जाकर फिर से वो यहाँ एसी वेंट से बाहर आएंगे और वो स्प्रेड हो गए। एक अगर एक पैसेंजर को तकलीफ है तो वही चीज़ एसी वेंट्स के माध्यम से सभी पैसेंजर के जो है ब्रीथिंग के अंदर जाने वाला है। तो दोस्तों कंपनी क्लेम कर रही है कि भाई आपको यही ऑन नहीं रखना है, आपको दोनों मोड को थोड़ा थोड़ा चेंज करते रहना। बाद दोस्तों मैं एक और टिप आपसे शेयर कर रहा हूँ। अगर आप गाड़ी लेकर जा रहे हो और फ़र्ज़ कीजिए कि आपको सिग्नल पर खड़े रहना है और सिग्नल है डेढ़ से दो मिनट का, ठीक है, या फिर ट्रैफिक में आप अटक गए हो, उस टाइम पर अगर आपने यहाँ पर अपना जो इंजन है वो ऑटो ऑन और ऑफ का बटन आपने ऑन करके रखा है, उस टाइम पर अगर आपने ये फंक्शन को अपने एसी में बंद रखा है, इसका मतलब कि आप बाहर से फ्रेश एयर ले रहे हो और अंदर सर्कुलेट कर रहे हो। उस टाइम पर अगर आपकी गाड़ी बंद हो गई है, यानी ऑटो इंजन स्टार्ट स्टॉप की वजह से आपकी गाड़ी बंद हो गई है, तो वो बाहर का जो फंक्शन है ना वो ऑटोमेटिकली स्विच हो जाएगा इंटरनल सर्कुलेट, यानी आपकी जो कैबिन में ठंडी हवा है वही आपका क्लाइमेट कंट्रोल लेना शुरू कर देगा और एसी वेंट से बाहर लाएगा। और उसके बाद कुछ सेकंड के लिए ये चलेगा और कुछ सेकंड के बाद क्या होगा कि भाई आपकी गाड़ी जो बंद हो गई है वो फिर से स्टार्ट हो जाएगी। उस टाइम पर आपको लगेगा कि भाई मेरी गाड़ी तो अभी खड़ी है और ये ऑटो स्टार्ट क्यों हो गई। तो ये स्टार्ट होने की वजह यह है कि भाई आपकी एसी को ज़रूरत है कि भाई वो चलाने के लिए, ठंडी हवा को चलाने के लिए आपकी गाड़ी को शुरू कर देगा ऑटोमेटिकली। तो एक और टिप थी जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ।
तो दोस्तों चलिए विदाउट वेस्टिंग मच टाइम चलिए अपना जो गाड़ी में Automatic Climate Control है उसको आप हम समझते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो बटन दिया है वो है आपके जो ब्लोअर है उसकी स्पीड को ज़्यादा कम करने के लिए। जैसे ही आप ऊपर करते हो यहाँ से आपके ब्लोअर की स्पीड बढ़ती है, आप आवाज़ सुन सकते हो। ठीक है, ये हो गया है, फुल स्पीड में हो गया है और आप आवाज़ भी सुन सकते हो यहाँ पर। और यहाँ पर उसको नीचे करने से ये कम होता है। ठीक है, तो ऊपर करने से ये बढ़ेगा, नीचे करने से ये कम होगा। दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर पहले बटन की, तो ये आपको दिख रहा है ये आपके अंदर की हवा को ठंडी कर रहा है। जैसे ही अगर आपने इसको बंद कर दिया, इसका मतलब है कि आपका जो एसी है वो बाहर से फ्रेश एयर ले रहा है, उसको ठंडी कर रहा है और फिर आपके यहाँ जो एसी वेंट्स है वहाँ से अंदर डाल रहा है। अपनी गाड़ी के अंदर जो ठंडी हवा है ना वही यूज़ करेगा एसी और फिर से उसको फ्रेश करके अपने को वापस देगा। तो गाड़ी इसमें क्या होता है कि भाई जल्दी ठंडी हो जाती है। दोस्तों ये है अपना एसी का जो बटन है वो है। अब जैसे ही ये एसी का बटन दबाओगे तो आपकी ठंडी हवा शुरू हो जाएगी। वो नॉर्मली आप मैन्युअली ऑपरेट कर सकते हो। ठीक है, यहाँ से आप एसी को ऑफ कर सकते हो। आप देख सकते हो ये पूरा ऑफ हो गया है। यहाँ से आप एसी को ऑन कर सकते हो। यहाँ अभी ये एसी ऑन नहीं हो रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पर प्रेस करने से एसी ऑन नहीं हो रहा है। यहाँ पर आपको ऑटो पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ऑटो पर क्लिक करते हो एसी ऑन हो गया और आपने देखा कि कम टेम्परेचर सेंसर ने मैप कर लिया है कि भाई यहाँ पर कितने फैन स्पीड की ज़रूरत है। दोस्तों अब ये Automatic Climate Control में दोस्तों हो क्या रहा है कि भाई आपने जो टेम्परेचर सेट कर दिया ना उसमें प्लस माइनस नहीं होगा। मैंने 26 रखा है तो वो 26 ही रहेगा। दोस्तों जो चेंज होगा ना वो ये जो अपने ब्लोअर की जो स्पीड है ना वो ज़्यादा कम होती रहेगी। अगर मैंने यहाँ पर 28 रखा है तो यहाँ पर देखिए अभी एक और दो यानी अपने वन प्लस वन यानी टू का जो ब्लोअर स्पीड है ये देखिए आप कम हो गया है। ठीक है, अभी 28 कर देता आ, तो ये वन है, इसकी जगह शायद तीन भी हो सकता था। दोस्तों इसके बाजू में आप देख सकते हो फ्रंट डिफ्रोस्ट का एक बटन आपको दिया है। जैसे ही आप ओपन इसको शुरू कर देते हैं यहाँ पर आप इम्पैक्ट देख सकते हो। आपका जो यहाँ पर जो ये एरिया दिया है यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर तो वहाँ से ठंडी हवा आना शुरू हो जाएगा। अब उससे क्या होता है कि भाई आपके यहाँ पर जब फॉग जम जाती है यानी धुंध हो जाता है आपकी विंडशील्ड के ऊपर, फ्रंट विंडशील्ड के ऊपर, तो आपको वो निकालने के लिए इसको शुरू कर देना है। खास कर कर मानसून के जो सीज़न होती है तब बाहर बारिश हो रही होती है और बाहर का टेम्परेचर डाउन हो जाता है और गाड़ी के अंदर का जो टेम्परेचर हमारे ह्यूमन बॉडी का जो टेम्परेचर है, हम जो श्वास लेते हैं उसके हिसाब से जो टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि एक पतली सी एक लेयर बन जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हम बाहर का इजीली देख नहीं पाते हैं। उस टाइम पर हमको डिफ्रोस्ट कर देना है। ये बटन प्रेस करते ही हम डिफ्रोस्ट कर लेते हैं ताकि जो ये पतली सी लेयर बन जाती है भाप की, वो डिसअपियर हो जाए और हम अच्छे से देख सकते हैं ड्राइविंग के दौरान। तो इसके लिए आपको ये फ्रंट का जो डिफ्रोस्ट का बटन है आपको वो प्रेस कर देना है। जैसे फ्रंट का डिफ्रोस्ट का बटन है उसी तरह दोस्तों ये रियर का भी है, क्योंकि जैसे ही अब आपकी जो फ्रंट विंडशील्ड पर होता है वही चीज़ आपके जो विंडो का विंडशील्ड है यहीं पर भी होता है, एज वेल एज आपका जो रियर का जो होता है उस विंडशील्ड वहाँ पर भी वही चीज़ होती है कि भाई एक पतली सी लेयर बन जाती है, बाफ बन जाती है। जैसे फ्रंट का था दोस्तों वैसे ही अगर हमको रियर में भी डिफ्रोस्ट करना है दोस्तों तो ये बटन प्रेस कर देना है। जैसे ही आप देख सकते हो बटन प्रेस किया, यहाँ पर येलो लाइट शुरू हो गई है दोस्तों। अभी इससे क्या होता है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पर एक पतली सी आप तार देख रहे हैं, ठीक है, ये कॉपर तार से कॉपर के जो पतली पतली वायर यहाँ पर फिक्स की गई है विंडशील्ड के ऊपर। ये इसके अंदर एक इलेक्ट्रिक प्रवाह पसार होता है और इससे क्या होता है कि यहाँ पर गर्मी होती है और जैसे ही ये गर्मी होती है तो इसके जो अपने विंडशील्ड के अंदर जो पतली सी लेयर बन गई है भाप की, वो डिसअपियर हो जाती है और हमको पीछे का भी अच्छे से दिखाई देता है। वेल दोस्तों, ये जैसे मैंने आपको बताया ब्लोअर की स्पीड को अप और डाउन करने के लिए है, उसी तरह से आप यहाँ से एसी का जो टेम्परेचर है उसको प्लस और माइनस कर सकते हैं। ऊपर आप देख सकते हो लाल दिया है, लाल का मतलब है जैसे ही आप प्लस करते जाओगे ये हीटर का काम करना शुरू कर देगा और जैसे ही आप नीचे करते जाओगे यानी ब्लू की ओर यानी चिल्ड जो होता है ठंड होती है उसके हिसाब नीचे जाएंगे तो एसी में काम करेगा और ऊपर करते जाओगे तो ये हीटर का काम करते जाएगा। नीचे मैक्सिमम आपको 80 के बाद लो लिखा मिल जाएगा और ऊपर आप 30 के आसपास ले जा सकते हो दोस्तों। इसको मैं बताता हूँ। और ये देखिए आप 30, 31, 32 और ये हाई हो गए। 32 के बाद आपको हाई मिल जाएगा, यानी अभी यहाँ पर हीटर का काम शुरू हो जाएगा। आ, हर एक बार आप प्रेस करते हो तो पॉइंट फाइव का आ, जो है डिफरेंस यहाँ पर आपको एडजस्ट होता है आपके टेम्परेचर के अंदर। पॉइंट फाइव का एक बार मैंने नीचे किया तो ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव हो गया, एक और बार नीचे किया ट्वेंटी नाइन हो गए, तो पॉइंट फाइव प्लस और पॉइंट फाइव माइनस होता रहेगा जैसे ही हम अप और डाउन प्रेस करते हैं। तो वेल दोस्तों, ये पैनल में सबसे आखिर वाला बटन है और ये सबसे ज़्यादा काम वाला बटन है। यहाँ पर आप देख सकते हो आ, कि जैसे ही हमने प्रेस किया तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक सिंबल चेंज हो गया है। ये दोस्तों ये वेरियस मोड्स यहाँ पर आपको दिए। जैसे ही आप यहाँ पर एरो देख सकते हो तो आपके जो लेग्स है, आपके जो फ्रंट के लेग्स है, आपके ड्राइवर को ड्राइवर साइड, वहाँ से ठंडी हवा आना शुरू हो जाएगा। अगर दोस्तों ये करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हो आपके पैरों पर ठंडी हवा आएगी, एज वेल एज आपका जो फ्रंट विंडशील्ड है वहाँ पर ठंडी हवा आएगी। आ, दोस्तों अगर यहाँ पर बात करते हैं तो अपने जो फेस पर आपको यहाँ पर ठंडी हवा दिख रही है, यानी कि आपके जो ये फ्रंट के जो एसी वेंट्स है यहाँ पर को ड्राइवर और ड्राइवर साइड के, वहाँ से ठंडी हवा आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों अगर इस मोड पर आप जाते तो आपके जो फ्रंट के AC vents as well as आपके जो फुट है वहाँ पर से ठंडी हवा आएगी। दोस्तों यहाँ पर फिर से यानी आपको चार वेंट्स आप मोड्स आपको मिल जाते हैं। जैसे ही आप ये प्रेस करते हो आपको मोड आपको अकॉर्डिंगली सेट करना होता है। वेल, दोस्तों जैसे ही हम ये सेट करते हैं, जैसे मैंने फ्रंट विंडशील्ड और रियर विंडशील्ड का आपको बताया, आपको यहाँ पर एक आपको एक पैचेस दिख रहे हैं, ठीक है। यहाँ से ठंडी हवा और गर्म हवा भी निकलती है। दोस्तों ये किस लिए निकलती है? ताकि आपका जो ये एरिया जब मानसून के सीज़न में यहाँ पर एक भाप की लेयर बन जाती है, उसको यहाँ से आपका एसी जो है गर्म या ठंडी हवा फेंक कर इसको यहाँ से डिसअपियर करता है। जैसे ये डिसअपियर होता है ताकि आप ORVM से पीछे का व्यू अच्छे से देख सको, इसीलिए यहाँ पर एक प्लेसमेंट मिलती है एज वेल एज यहाँ पर एक प्लेसमेंट आपको मिलती है। यहाँ से ठंडी और गर्म हवा आने की वजह से यहाँ पर जो भाप का जो लेयर है वो डिसअपियर हो जाता है और आपको ड्राइविंग विजिबिलिटी अच्छी मिलने लगती है। दोस्तों I don't think so कि बलेनो कार और उसके जो एसी के जो फीचर्स है उसके ऊपर इतनी डिटेल में वीडियो आज तक यूट्यूब पर अवेलेबल है। सिंपली जो बटन्स है उसके रिगार्डिंग वीडियोस मैंने भी देखी है, लेकिन ये जो टिप्स बताई मैंने कि भाई कौन कौन सी सिचुएशन में कौन कौन सा मोड ऑटो ऑपरेट हो जाएगा या फिर कहाँ पर टेम्परेचर का सेंसर है, कहाँ सोलर का सेंसर है, तो वो सब के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों क्योंकि आप वीडियो को लाइक करते हो और चैनल को सब्सक्राइब करते हो ना तो काफ़ी मोटिवेशन मिलता है कि भाई चलिए अच्छे कंटेंट बनाओ और आपसे शेयर करता रहूँ। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care, stay happy and healthy and thanks for the watching.